Dera Natung government college Itanagar, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म या फिर पॉपुलरली DNGC करके जाना जाता है। आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कैसे करके हम DNGC का जो ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म है, एग्जामिनेशन फॉर्म है, उसको हम कैसे खुद से भर सकता है। ठीक है, हर एक बात को आप ध्यान से सुनना, हर एक बात में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट आपको बताऊंगा। सबसे पहले मेरा स्क्रीन पे जो आप नज़र आ रहे हैं ये DNGC का ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज है, जिसमें पहुंचने के लिए आपको गूगल ओपन करना है या फिर आपका कोई भी ब्राउज़र है, आपका कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल फ़ोन आपके पास जो भी है उसमें गूगल या कोई भी ब्राउज़र को ओपन करके dngc.ac.in ऐसे टाइप करके सर्च करना है। सबसे पहला जो लिंक आएगा उसको ओपन करना है, तो आप इस पेज पे पहुंच जाओगे। या फिर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेक कर लीजिए, वहाँ पे भी इसका लिंक मैं दे दूँगा। ठीक है, उस लिंक के थ्रू आप जाने से यहाँ पे पहुँच जाओगे। पहुँचने के बाद यहाँ पे आपको लेफ़्ट साइड में सबसे फर्स्ट यहाँ पे एडमिशन का ऑप्शन है, दूसरा यहाँ पे एग्जामिनेशन का ऑप्शन है। ठीक है, तो एग्जामिनेशन का ऑप्शन का जस्ट नीचे में, जैसे कि यहाँ पे एग्जामिनेशन लिखा हुआ है, उसका जस्ट नीचे में आप गौर करोगे अच्छा से दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन वहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म ऐसे लिख के नज़र आ रहा है। ठीक है, तो उसमें आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करोगे आपका नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह से आएगा। यहाँ पे आपका जितना भी प्रोग्राम्स है, प्रोग्रामिंग का नाम है, वो सारा यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि bachelor of commerce, bachelor of arts and science ऐसे करके आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे सबका प्रोसेस सेम रहेगा। ठीक है, इस वीडियो को आप अच्छा से देखो समझो, तो आप कोई भी प्रोग्रामिंग का कोई भी सेमेस्टर का आप फॉर्म को आराम से भर सकता है। ठीक है, तो आप यहाँ पे आपका हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ठीक है, तो आप कॉमर्स का करना है तो कॉमर्स का करेगा, बी बी ए का है तो बी ए का, या बी एस सी का बी एस सी, वो आप अपना हिसाब से उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो उसको जैसे ही सिलेक्ट करोगे, मैंने यहाँ पे बैचलर ऑफ आर्ट्स को सिलेक्ट किया है, जैसे ही सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे इतना सारा आपका एग्जामिनेशन का नाम यहाँ पे नज़र आएगा। ठीक है, तो सबसे फर्स्ट नंबर यहाँ पे सीरियल नंबर वन से लेके सिक्स तक है। सब सीरियल नंबर वन में क्या है, B A second semester regular वाला। ठीक है, ब्रैकेट में यहाँ रेगुलर दिया है। फिर यहाँ पे बी ए सेकेंड सेमेस्टर का क्या है, रिपीटर, बैक पेपर एंड क्या है, इम्प्रूवमेंट। ठीक है, यहाँ पे मेंशन है। ठीक है, तो ब्रैकेट में आप अच्छा से देखिए, यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है। ठीक है, अगर आप सेकेंड सेमेस्टर का रिपीटर के लिए फॉर्म भरेगा या फिर बैक पेपर के लिए या फिर इम्प्रूवमेंट के लिए भरना चाहता है, तो आप ये ऑप्शन को सिलेक्ट करके फिर अप्लाई नाउ पे क्लिक करेगा। ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पे क्या करूँगा, बी ए सिक्स सेमेस्टर का बैक पेपर का फॉर्म भरेगा, लेकिन सब प्रोसेस सेम रहेगा, आपको बस जगह जगह पे आप अपना हिसाब से कर लीजिए, मैं यहाँ पे अपना हिसाब से कर लूँगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सीरियल नंबर सिक्स जो बी ए सिक्स सेमेस्टर का रिपीटर बैक पेपर इम्प्रूवमेंट, ये वाला ऑप्शन को हम सिलेक्ट करेंगे। तो आगे प्रोसीड करने से पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, अगर आपने उस सेमेस्टर में डायरेक्ट फेल हो गया था और फेल होके फिर से उसका एग्जाम फॉर्म भर रहा है, तो अब यहाँ पे बाद में जाके एक जगह होगा जहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा, वहाँ पे आपको रिपीटर होगा, ठीक है। वो इंसान लोग रिपीटर होगा जो डायरेक्ट फेल हो गया था। और बैक पेपर कौन है बोलने से, कुछ सब्जेक्ट को पास हुआ और कुछ सब्जेक्ट को फेल हो गया था, तो वो लोग बैक पेपर। और इम्प्रूवमेंट कौन होगा बोलने से, भले ही कोई भी एक सब्जेक्ट पे आप जो पास है लेकिन भी आप उसमें जो मार्क्स आपको मिला है उसको अगर आप डिससेटिस्फेक्शन होता है, आप उसको सेटिस्फाइड नहीं होता है, तो फिर से आप उसी एग्ज़ाम को दोबारा दे सकते हैं, तो वो लोग इम्प्रूवमेंट में आएगा, ठीक है। इस बात को क्लियर हो, हो गया होगा। तो अब यहाँ पे अपना हिसाब से सिलेक्ट करके आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पे आपको दो चीज़ भरना है। सबसे फर्स्ट तो आपका मोबाइल नंबर। जब आप College ज्वाइन करते वक्त DNGC में जब ज्वाइन करते वक्त आपने एक नंबर दिया होगा, रजिस्टर्ड नंबर, ऑलरेडी उसमें College में रजिस्टर्ड होगा, वो नंबर को आपको यहाँ पे देना है। दूसरा आपका जो रोल नंबर है, यानी कि यूनिवर्सिटी रोल नंबर, एक आपको लंबा सा होता है, nineteen A zero, nineteen C zero, twenty A zero ऐसे करके आपको एक लंबा सा होता है, वो रोल नंबर आप यहाँ पे कंप्लीट फिल करना है, ठीक है। दोनों चीज़ फिल करने के बाद अब यहाँ पे जनरेट न्यू पासवर्ड पे क्लिक करेगा, तो उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक पासवर्ड चला जाएगा और यहाँ पे सक्सेस हो जाएगा। ओके पे आप क्लिक कर देना है। जैसे आप जनरेट न्यू पासवर्ड पे क्लिक करेगा तो ये पॉपअप आएगा, तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। उसके बाद ओके करने के बाद जस्ट नीचे में आपको यहाँ पे इंटर पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो पासवर्ड का डाल के फिर आप सबमिट पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करना होगा, ठीक है। तो जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे भी फिर से वही सक्सेस वाला पॉपअप आएगा, आप ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है। फिर रजिस्ट्रेशन नंबर में फिर आप ये नहीं सोचना है कि आपका मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है College में वो वाला नहीं देना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती करता है कभी कभी, जब हम डीएन पे था तब भी ये गलती बहुत लोगों में देखने को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो जब आप College ज्वाइन करता है फर्स्ट या सेकेंड सेमेस्टर, उसमें आपको College का तरफ से एक रजिस्ट्रेशन कार्ड मिल जाता है, एक कार्ड, ठीक है, जहाँ पे लिखा रहता है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर वो कार्ड आपको नहीं मिल रहा है तो आपका प्रीवियस सेमेस्टर, अगर आप अभी सेकेंड सेमेस्टर में हैं तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर का मार्कशीट होगा। अगर आप अभी थर्ड सेमेस्टर में हैं या फोर्थ सेमेस्टर में है तो प्रीवियस सेमेस्टर में आपका मार्कशीट होगा ही होगा, ठीक है। उस मार्कशीट में आप रजिस्ट्रेशन नंबर को देख सकते हैं, जैसे कि कुछ आगे में तीन डिजिट का कुछ नंबर्स रहेगा, फिर डैश होगा, फिर DNGC ऐसे कुछ होगा, फिर स्लैश होगा, उसके बाद ईयर्स मेंशन होगा, ठीक है। उसको आप यहाँ पे डाल देना है। और नेक्स्ट वाला ये तो नो ही रहेगा, और दूसरा वाला रजिस्ट्रेशन नंबर भर लेना है, इसको ऐसे ही नो रहने देना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आप अभी सिक्स सेमेस्टर रेगुलर एग्जाम देने जा रहे हैं और आपका सेकेंड सेमेस्टर में बैक है या फोर्थ सेमेस्टर में कुछ बैक है होने से, तब आप इसको येस करना है, ठीक है। अगर नहीं है तो आपको इसको नो ही रहने देना है, अगर है तो आपको येस करना है। येस करके फिर आपको सब्जेक्ट वगैरह भी मेंशन करना होगा, वो आप देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैं back paper six semester B A six semester का बैक पेपर का यहाँ पे भर रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इधर पे इधर पे येस करेगा। येस करने के बाद नीचे में आपको उस इस इसका मतलब ये है कि आपने इस एग्ज़ाम को पहले भी दिया था क्या, ठीक है। तो आप यहाँ पे येस करना है और आपका रोल नंबर फिल करके ये येस करने के बाद आपको यहाँ पे जगह मिल जाएगा जहाँ पे रोल नंबर और कौन से ईयर में दिया था एग्ज़ाम को, वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 2022 का एग्ज़ाम में बैक आया था, तो उसको आप यहाँ पे दे रहे हैं, तो उसको आप क्या करना है, देख के फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला ध्यान ध्यान दो, ये वाला यहाँ पे क्या करना है, जो डायरेक्ट फेल हुआ था वो रिपीटर होगा, और जो कुछ सब्जेक्ट में पास होके कुछ में फेल है वो बैक पेपर सेलेक्ट करेगा, ठीक है। और जो पास था लेकिन मार्क को सेटिस्फाई नहीं है वो इधर में इम्प्रूवमेंट सेलेक्ट करेगा, ठीक है। और इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे, ठीक है, यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तीन ऑप्शन आएगा, रिपीटर, बैक पेपर, इम्प्रूवमेंट। तो उसमें आप अपना हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे में आपको particulars of previous examination pass, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिक्स सेमेस्टर का भर रहा है, तो यहाँ पे मुझे फर्स्ट सेमेस्टर से फिफ्थ सेमेस्टर तक का डिटेल्स डालना है। अगर आप फोर्थ का भर रहे हैं तो आपको थर्ड सेमेस्टर का डिटेल्स मांगा जाएगा, ठीक है। सेकेंड का भर रहे तो फर्स्ट सेमेस्टर का मांगेगा। कौन से ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर को पास आउट हुआ था, ईयर को सिर्फ लिखना है, 2019 तो 19, 20 है तो 20, उसको बस लिखना है। वो आप मार्कशीट में देखेगा तो पता चल जाएगा। यहाँ भी ऐसे ही वही लिखना है कि सेमेस्टर वन को कब पास आउट हुआ था, टू को कौन सा ईयर में हुआ था, थ्री को कौन सा। फिर रोल नंबर तो सेम ही होगा, आर आर जी वाला रोल नंबर, ठीक है। और यूनिवर्सिटी में आपको सब में आर जी यू लिख देना है। फुल लिखने मन होने से फुल लिख सकता है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी। अगर शॉर्ट लिखना है तो आर जी यू लिख दीजिए। और फर्स्ट सेमेस्टर में आपने कितना टोटल मार्क्स ऑब्टेन किया था वो फिल करना है, सेकंड में कितना, थर्ड में कितना एंड फोर्थ में कितना, ऐसे करके फिल कर देना है। उसके बाद आपका जो बैक पेपर सब्जेक्ट है नीचे में आपको ढूंढ लेना है, ढेर सारे यहाँ पे सब्जेक्ट एंड कोड के साथ, ठीक है। और चेक बॉक्स भी है, तो जो भी है उसको आप सिलेक्ट कर लेना है। वाह, यहाँ में चेक बॉक्स ऐसे में क्लिक करके आप सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो कोड है, टाइटल ऑफ द पेपर है, ठीक है। उसके बाद उसको आप सिलेक्ट कर लेने के बाद जितना आपका बैक था उतना आप देख के सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लीजिए, एक है तो एक, ठीक है। सिलेक्ट करके फिर आपको यहाँ पे नीचे में सबमिट एप्लीकेशन का ऑप्शन में क्लिक करना है। तो सबमिट एप्लीकेशन का ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको कुछ इस तरह से यहाँ प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा। तो इसको आप जस्ट आप स्क्रॉल अप करना है। स्क्रॉल अप करने से पहले एक बार अच्छे से देख लीजिए और स्क्रॉल अप करके लास्ट में आपको कंफर्म एंड पे का ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करेगा यहाँ पे फिर से आपको पूछा जाएगा आर you sure, तो यहाँ पे येस कर देना है। येस करने के बाद फिर यहाँ पे आपका ऑप्शन आएगा एग्जाम फ़ी को आप अभी पे कर सकते हो या बाद में करना चाहे तो आप पे लेटर में क्लिक कर सकते हैं। तो अभी करना है तो आपको पे नाउ पे क्लिक करना है और पे नाउ पे क्लिक करने के बाद ये पेमेंट गेटवे जो आ, आ जाएगा। तो यहाँ कौन सा मोड से आप करना चाहते हैं वो आप देख के कर लीजिए। क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे, डेबिट है तो यहाँ पे, इंटरनेट बैंकिंग है तो यहाँ पे क्लिक करके उसके लिए यूपीआई से करेगा तो यहाँ पे, ठीक है, क्लिक करना है, उसको सिलेक्ट कर लेना है फर्स्ट। कार्ड से करते हैं तो कार्ड का डिटेल्स भर के आप पे कर लीजिए और मैं यहाँ पे यूपीआई से करूँगा तो यूपीआई को सिलेक्ट करेगा। यूपीआई में जैसे ही सिलेक्ट करेगा तो यहाँ दो ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमको इस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है, ठीक है, क्यूआर कोड वाला। तो उसको क्लिक करेगा और यहाँ पे जो नंबर्स कैरेक्टर दिखाई दे रहा है उसको यहाँ फिल करेगा, फिर पे नाउ पे हम क्लिक करेगा, ठीक है। तो जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे क्यूआर कोड शो किया जाएगा। तो इसको आप कोई भी मोबाइल फ़ोन से स्कैन करके गूगल गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम उससे स्कैन करके पे कर लीजिए। पे करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही चुपचाप रहने देना है और ये खुद ब खुद मीन्स ऑटोमेटिकली रिडायरेक्ट हो जाएगा। आपको कुछ छेड़खानी नहीं करना है क्योंकि कभी कभी आपका इंटरनेट स्लो हो सकता है, कभी कभी ये College का वेबसाइट का सर्वर स्लो हो सकता है, कभी कभी पेमेंट गेटवे का सर्वर स्लो हो सकता है, ठीक है। तो बस चुपचाप रहना है, पे हो गया तो चुपचाप रहना है, तो ऑटोमेटिकली ये रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो ये इस जगह पे आ जाएगा, ये जगह पे, ठीक है, जहाँ से हम लोग register mobile number and roll number डाल के जनरेट न्यू पासवर्ड किया था, ये जगह पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, दोबारा वही रजिस्ट्रेशन नंबर, वही रोल नंबर को फिल करना है। करके आपको यहाँ पे I already have a password यहाँ क्लिक कीजिए, ठीक है, क्योंकि अभी फिर न्यू जनरेट करेगा तो आपके लिए जमीला हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे क्लिक करना है I already have a password. वहाँ पे क्लिक करने के बाद पासवर्ड फिल करने का ऑप्शन होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आप पहले वाला फर्स्ट वाला जो पासवर्ड था उसी पासवर्ड को यहाँ डाल के सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ सक्सेस का आ जाएगा, फिर ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर यहाँ पे आपको प्रिंट एग्जाम फॉर्म, ठीक है, प्रिंट एग्जाम फॉर्म आ जाएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करके इसको मोबाइल फ़ोन पे पीडीएफ में सेव करके रख लीजिए, फिर आप कहीं भी जाके प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल फ़ोन से अगर करता है, मतलब ये फॉर्म वगैरह को फिल करके या इस, इसको मोबाइल फ़ोन से अगर आप लेता है तो आपको शायद दो ही पेज मिलेगा, और कंप्यूटर या लैपटॉप से अगर करता है तो आपको शायद तीन पेज मिलेगा। और आप देख लीजिए आप कहाँ से करता है, लेकिन दोनों ही चल दोनों ही चलेगा, ठीक है। ऐसे बात नहीं है कि मोबाइल से जो किया वाला दो पेज होगा वो नहीं चलेगा, ऐसे बात नहीं होगा। कंप्यूटर वाला मोबाइल वाला दोनों ही चल जाएगा, ठीक है। बस दोनों में देखने में थोड़ा सा डिफरेंस हो जाएगा और पेजेस जो कंप्यूटर वाला तीन हो जाएगा और मोबाइल से प्रिंट वाला, मोबाइल से जो पीडीएफ में सेव किया वाला दो होगा। तो ऐसे करके आप इसको कुछ से आराम से कर सकता है। I hope कि ये वीडियो आप सभी को समझ में आया होगा और इस वीडियो को आप आगे तक शेयर ज़रूर कर दीजिए।